हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। I hope कि आप बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि अपने घर का रूटीन्स, मॉर्निंग रूटीन्स के बारे में हम आपको बताएंगे और दिखाएंगे साथ ही साथ कि कैसे मैं पाँच बजे से उठ के दो घंटे में अपना सारा काम कर लेती हूँ फटाफट। जैसे कि फ्रेंड्स, अभी बज रहे हैं साढ़े पाँच और मैं आई हूँ अपने छत पे। तो मैं कर रही हूँ थोड़ी सी एक्सरसाइज। जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, मैंने थोड़ी सी एक्सरसाइज की क्योंकि एक्सरसाइज करने से हमारी जो बॉडी होती है ना वो एकदम से एक्टिव हो जाती है और एकदम से मतलब कुछ भी काम करने में हमें थकान बिल्कुल नहीं होती है। साथ ही मैं लाई थी अपने साथ एक बाल्टी पानी, क्योंकि मुझे पौधे में पानी डालना था। क्योंकि मैंने सोचा कि जब मैं छत पे आ ही रही हूँ तो मैं पौधे में भी पानी डाल देती हूँ, क्योंकि पौधे हमारे रात में थोड़े सूख जाते हैं तो थोड़े से मतलब पानी डालना भी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। जैसे कि देख रहे हैं आप, मैंने पानी इसमें डाल दिया है। मैं इसमें कम से कम मतलब दो से तीन बार पानी डाल देती हूँ। मैं दोपहर में तो शायद ही डालूँ, लेकिन शाम में मैं डाल देती हूँ, फिर मैं एक बार और डाल देती हूँ उसमें पानी। देखिए, और इसमें थोड़े से गंदगी हो गए हैं तो मैंने सोचा कि इसको थोड़ा मैं साफ कर देती हूँ। यही है मेरी मॉर्निंग रूटीन्स। आगे हमारे ब्लॉग पे बने रहिए फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने अपने छत से मैंने छत पे मेरे गमले में पानी डाल दिया है। अब मैं आई हूँ अपने बाहर वाले बालकनी में, क्योंकि मुझे सीढ़ियों की सफाई करनी थी। मैंने फटाफट से अपनी सीढ़ियों पे झाड़ू लगा लिया। मैं मतलब रोज़ ही झाड़ू लगा देती हूँ, क्योंकि झाड़ू लगाने से ना ऊपर सीढ़ियों से ना ऊपर से धूल धूल आता रहता है, इसलिए मैं रोज़ मतलब झाड़ू लगा देती हूँ। और झाड़ू लगाने के बाद फटाफट से मैं इसमें पोछा भी मार देती हूँ, क्योंकि पोछा लगाने से मतलब अच्छा लगता है, मतलब साफ़ सुथरा दिखने लगता है। साथ ही साथ हम अपनी रेलिंग भी अच्छे से इसी झाड़ू से ही झाड़ देती हूँ। सुबह उठने का ना तो बहुत फ़ायदा होता है। सबसे पहले तो ये होता है कि हमारा घर का जो काम है ना वो फटाफट से हो जाता है, क्योंकि बच्चे भी सो रहे होते हैं, हस्बैंड भी सो रहे होते हैं, तो कुछ मतलब डिस्टर्बिंग नहीं होती है, तो फटाफट से सारे काम हो जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि आ, मैंने अपने सारे कर दिया था। अब मैं इस, इस रूम बेडरूम की सफाई कर देती हूँ। इस बेडरूम में हम सोते नहीं हैं, क्योंकि हम बाहर वाले ही रूम में सोते हैं, क्योंकि इस रूम में बहुत ज़्यादा उमस होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी से होने लगती है। इसलिए देखिए फ्रेंड्स, अब मैं अपनी बालकनी का, बाहर वाली बालकनी का मैंने दरवाज़ा कर दिया ओपन, और ये है मेरी बाहर वाली बालकनी। अभी अभी छः और बज रहे होंगे, क्योंकि थोड़ी सी आज मैं लेट उठ गई थी। साढ़े मतलब पाँच बजे उठी, ऐसे मैं साढ़े चार बजे ही उठ जाती हूँ। आज मैं थोड़ा सा लेट हो गई हूँ, सॉरी इसके लिए। अब मैं लगाऊंगी फटाफट से झाड़ू। झाड़ू लगाने के बाद मैं बनाऊंगी फटाफट से नाश्ता। फ्रेंड्स, अगर आप सुबह में नहीं उठ पाते हो, आपको उठने में बहुत ज़्यादा मतलब आलस होता है कि मैं कैसे सुबह उठूं, तो आप बस रात में जल्दी से सो जाओ और अपने दिमाग में ये चीज़ सेट कर लो कि मुझे उठना ही उठना है। अगर आप अपने दिमाग में ये अच्छे से सेट कर लोगे कि मुझे अगले दिन उठना है, तो आप मतलब हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट क्या आप उठ जाओगे जाओगे। क्योंकि मतलब उठ मतलब आप जब तक आपके दिमाग में ये रहेगा कि अरे मुझे उठना है उठना है, तो ऐसे ही हमारे दिमाग में जब हम भी हम सो मतलब रात में सोएंगे तो अचानक से हमारे मन में आएगा अरे मुझे तो उठना है, इतने बजे उठना उठना इतने बजे उठना है, मैं अपने घर का सारा काम करना है, तो हम आराम से मतलब उठ सकते हैं। तो आप कोशिश करें सुबह उठने की, क्योंकि सुबह उठने से हमारे बहुत सारे फ़ायदे हो जाते हैं, बहुत सारे मतलब मतलब सारे काम हो जाते हैं। और उसके बाद से हम आराम से अपने बेबी के साथ मतलब इंजॉय भी कर सकते हैं। उसके बाद हम टीवी भी देख सकते हैं, मतलब जो भी करना है हमें हम कर सकते हैं। और अगर आपको ये समझ में नहीं आता है कि हम हमें क्या बनाना है, तो आप रात में ही डिसाइड कर लो कि हमें अगले दिन क्या बनाना है। क्योंकि आप रात में ही डिसाइड करके रखोगे ना तो हमें ये बनाना है, तो आप बस you kitchen में जाओगे और आप फटाक से बनाना स्टार्ट कर दोगे। फिर आप अगर आप ये सोचोगे मैं क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, क्योंकि दस से बीस मिनट तो सोचने में ही बीत जाती है। इससे अच्छा है कि आप रात में ही सोच के रख ले। ज़्यादा ज़्यादा अगर आप ज़्यादा बिजी हैं तो आप रात में ही अपने जो भी प्याज व्याज कट करने हैं, जो भी है मतलब आलू उलू छीलना, उसको कट करके आप फ्रिज में डाल दो और सुबह में फटाक से बना लो आप। बस सबसे आसान तरीका यही होता है हमारे लिए। तो मुझे अगर कभी कभी मतलब लेट हो जाता है तो मैं रात में ही अपने सारे काम कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा बच्चा छोटा है, मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करेगा, तो मैं इसलिए मतलब सारे काम रात में ही थोड़े बहुत कर लेती हूँ। सुबह में मुझे बहुत कम ही काम करना पड़ता है। सॉरी फ्रेंड्स, थोड़ी थोड़ी सी मतलब वीडियो में इधर उधर हो जा रही होगी, क्योंकि मुझे ट्राइपॉड भी अपनी सेट करनी है, क्योंकि ताकि मैं आपके अपनी अच्छी सी मतलब मॉर्निंग रूटीन सबको दिखा सकूं। तो मुझे अपनी बार बार मुझे ट्राइपॉड इधर उधर करना पड़ रहा है, इसलिए वीडियो बार बार हिल जा रही होगी, क्योंकि मुझे अकेले ही सारा हैंडल <laughs> करना है। तो फिर मैंने लगा लिया फटाक से पोछा, मैं आ गई हूँ अपने किचन में। देखिए मैंने एक टमाटर लिया है, एक प्याज और हरी मिर्च। मैं बनाऊंगी पनीर की भुजिया फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे मेरे हस्बैंड को पसंद था पनीर की भुजिया ही, तो मैं इसलिए मैंने सोचा कि मैं यही बना देती हूँ। उन्होंने रात में ही डिमांड कर दिया था कि मुझे पनीर की भुजिया बना देना और रोटियाँ बना देना। मैंने सोचा था कि मैं पराठे बना दूंगी, तो वो मना कर दिया उन्होंने कि नहीं नहीं मुझे पराठे नहीं खाना है, क्योंकि पराठे खाने से मतलब अजीब सा पेट में होने लगता है। मैंने बोला कोई बात नहीं, आप पराठे मत खाओ। तो फिर मैंने रोटियां ही बन मतलब मैंने सोचा कि मैं रोटी ही बना देती हूँ। तो देखिए मैं मैंने कर दिया है कढ़ाई को गरम फटाक से। अब मैं इसमें जल्दी से बना दूंगी पनीर की सब्जी। फ्रेंड्स अगर आपका बहुत ज़्यादा लेट हो जा रहा है, मतलब हस्बैंड को मतलब लेट हो जा रहा है बनाने में, बच्चों को लेट हो जा रहा है, तो आप फटाक से क्या करो कि आप पनीर ले लो और पनीर में एक टमाटर, एक प्याज, हरी मिर्च डाल के और उसे हल्का सा मतलब फ्राई करके ये पनीर डाल दो, बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाता है सब्जी, बहुत टेस्टी लगता है। और कम से कम इसे पाँच से छः मिनट में बनके तैयार भी हो जाता है ये, और मतलब हेल्दी भी होता है बच्चों के लिए, सबके लिए। तो अगर बहुत ज़्यादा आप लेट हो जा रहे हो कि अगर आप सोच रहे हो कि हम क्या करें, कि फिर हम क्या बनाएं, क्योंकि हमें हेल्दी भी मतलब बच्चों को देना है, हस्बैंड को भी हेल्दी देना है, तो बस आप यही बनाओ, एक बार ज़रूर ट्राई करो आप। देखिए फ्रेंड्स, मैं मैंने अब फटाक से मैं क्या कर लेती हूँ कि मैं इसको डाल के उसके बाद मैं लगाऊंगी अपना आटा, क्योंकि आटा लगाने के बाद एक साइड में बनाऊंगी रोटियाँ, और मुझे अभी <clears throat> दाल चावल भी बनाना है, ताकि जो मैं अभी बनाऊंगी दोपहर में, क्योंकि अभी तो हमें खाना नहीं है, क्योंकि मैं नाश्ता कर ही लूँगी और बेबी को भी मैं मतलब कुछ नाश्ता करा ही दूँगी, तो इसलिए मैं मतलब दोपहर में ही बना दूंगी दाल चावल। तो बस मैंने कुकर उकर अपने धो के रख ही लिए हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप जितना जल्दी सुबह उठोगे ना उतना आप, आपका काम फटाक से मतलब फटाफट होगा। आप देख सकते हैं कि मैंने मैं पाँच बजे उठी थी, मुझे जाते जाते छत पे मुझे साढ़े पाँच हो ही गया था, क्योंकि फिर मुझे देखना भी था कि कहीं मेरा बेबी उठ ना जाए। मुझे आराम आराम से अपने पैरों को दबाते हुए मैं छत पे गई कि कहीं कहीं ये उठ ना जाए। तो मतलब मैं ऐसे ही रोज़ करती हूँ। तो देखिए मैं अपना थोड़ा सा दो बॉटल में पानी भर लेती हूँ, क्योंकि फ्रिज में पानी कम हो गया था, तो मैं इसको भर लेती हूँ, क्योंकि मैं मतलब रुकती बिल्कुल भी नहीं हूँ। जो आता है मतलब दिमाग में फटा मैं सारा काम मतलब जल्दी जल्दी कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि अगर मेरा बच्चा उठ गया तो मुझे एक भी काम करने नहीं देगा, वो बस अपने पास चिपका के बैठा रहेगा कि मम्मा बस मेरे पास बैठे रहो, चिपके रहो बस। तो ये तो होने वाला नहीं है, चिपकने से तो काम चलेगा नहीं, क्योंकि घर का काम भी करना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि मैं अपने बस घर का ही रूटीन आपको दिखाऊंगी फ्रेंड्स। अगर आप चाहोगे, अगर आप बताओगे, मुझे कमेंट करोगे तो मैं मतलब बाहर घूमने ही भी जाती हूँ। मैं आपको वहाँ के भी मतलब व्यूज़ मतलब दिखाऊंगी कि कैसे हम मतलब वहाँ पे घूमते हैं, एंजॉय करते हैं, हम सारा कुछ दिखाएंगे आपको फ्रेंड्स। और अपने बेबी का मैं कैसे केयर करती हूँ, दिन मतलब दिन भर में कैसे उसको हेल्दी रखती हूँ, हम सारे रूटीन्स आपको दिखाएंगे। साथ ही साथ बस आप एक बार मुझे सपोर्ट करें ताकि हम मोटिवेट रहें और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेकर आएँ। देखिए फ्रेंड्स, मेरे सारे काम फटाफट हो चुके हैं। अब मैं लगा लेती हूँ मशीन, क्योंकि मुझे कपड़े भी धोने हैं। तो देखिए मैंने बस लगा लिया मशीन कपड़े धोने के लिए। फ्रेंड्स, मैं अपने बालों को कैसे केयर करती हूँ, मैं अपने मतलब स्किन को कैसे केयर करती हूँ, मतलब बिल्कुल मतलब मतलब घर के बने चीज़ों से। तो अगर आप मुझे कमेंट करके बोलोगे तो मैं आपको ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं मैं कैसे हेल्दी रहती हूँ, मैं कैसे फिट रहती हूँ, कौन सी मैं एक्सरसाइज करती हूँ। आप जो मुझे कमेंट करोगे मैं आपको वो वाली वीडियोस लेकर आऊँगी, लेकिन प्लीज़ आप एक बार मुझे कमेंट करोगे तो ही तो मैं ले आऊँगी, क्योंकि फिर आप मुझे बस एक बार सपोर्ट करो ताकि मैं मोटिवेट रहूँ और आपके लिए अच्छी अच्छी ब्लॉग्स लेकर आती रहूँ, क्योंकि मैं भी एक हाउस वाइफ हूँ तो मुझे भी थोड़ा सा मतलब मैं बहुत ज़्यादा बिजी होती हूँ। आप हाउस वाइफ तो आप समझ ही सकते हो कि हाउस वाइफ कितना मतलब बिजी होते हैं।
बस मैं लगा दूंगी कपड़े धोने के लिए, उसके बाद से मैं बनाऊंगी चाय, क्योंकि अभी हस्बैंड सो रहे थे तो मैंने सोचा कि मैं चाय लेट ही बनाऊंगी, क्योंकि चाय बनाने के बाद फिर उसको दोबारा गर्म करो तो फिर उसकी जो मतलब टेस्ट होता है ना वो थोड़ा बेकार लगने लगता है। तो उसी इसीलिए मैंने सोचा कि मैं पहले कपड़े वपड़े लगा लेती हूँ, उसके बाद से मैं बनाऊँगी चाय, क्योंकि अभी बज रहे हैं सात सात बज चुके हैं मतलब पूरे अच्छे से। अब मतलब अच्छे से मेरे सारे काम हो चुके हैं फाइनल। अब मेरा चलो फाइनल, मेरा बेबी भी अभी उठा नहीं है, अब उठ भी जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि काम तो ऐसे ही हो चुका है सारा। तो ब्लॉग के साथ साथ मैंने तो आप, आप अपना नाम आपको बताया ही नहीं। मेरा नाम वैसे तो शालू है और मेरा स्कूल का नाम वैसे मतलब सब मुझे रिचू करके बुलाते थे। और मेरा दो साल का बेबी है और मतलब मेरे हस्बैंड है, बस हम यही तीन लोग रहते हैं और बाकी लोग सब गांव में रहते हैं। मतलब हमारे दो देवर हैं, मतलब सास ससुर है, सब गांव में रहते हैं। हस्बैंड यहाँ दिल्ली में जॉब करते हैं, इसलिए फिर हम यहीं पे साथ में ही रहते हैं सब लोग। अभी मेरी शादी बस तीन साल ही हुए हैं मतलब, इसलिए फिर हम देखिए फ्रेंड्स मैंने बताया था जैसे अभी सात ही बजे भी नहीं है, देखिए अभी सात बजने में दस मिनट कम ही है और मेरे काम तो सारे फाइनल हो चुके हैं। सुबह उठने का ना बस यही एक फ़ायदा होता है। देखिए मेरी किचन कितना साफ़ लग रहा है, मैंने किचन भी सही कर दिया था, साफ़ कर दिया, मैंने चाय भी अभी बन रहा है और हस्बैंड को मैं अब पटाख से जगाऊंगी कि उठ जाओ, क्योंकि वो उठते नहीं है, बहुत उनको मतलब बोलना पड़ता है उठाने के लिए, तब जाके वो उठते हैं। और ब्रश करेंगे धीरे धीरे, फिर नहाएंगे, फिर वो रेडी होंगे, जाएंगे ऑफिस। तब तक मैं अपने लिए चाय मतलब निकाल लेती हूँ, क्योंकि मैंने <clears throat> मैंने सुबह से मतलब बस बस पानी पिया था और मुझे लग रही है मतलब थोड़े से गले में अजीब से खराश सी लग रही है, तो मैंने सोचा कि मैं पहले चाय मैं पी लेती हूँ, इसके बाद फिर इनको दे दूँगी। तो अभी देखिए हस्बैंड भी मेरे उठ चुके हैं, अब ये जाएंगे नहाएंगे धोएंगे। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये ब्लॉग अच्छी लगी, सुबह की मॉर्निंग रूटीन्स अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को एक बार लाइक ज़रूर करना, कमेंट मुझे करना और ढेर सारा मुझे प्यार देना। फ्रेंड्स मैंने पहली बार मतलब चैनल बनाया तो मुझे थोड़ी सी बोलने में हिचकिचाहट हो रही है, आप मुझे सपोर्ट करोगे तो मैं अच्छे से बोल भी पाऊँगी और मैं मुझे थोड़ा सा मतलब एनर्जी भी आएगी कि हाँ मतलब कुछ तो लाइक्स आ रहे हैं, तो फिर मुझे मतलब अच्छा भी लगेगा और मैं मोटिवेट रहूँगी और आपके लिए वीडियोज़ भी लेकर आऊँगी। मेरा चाय बन के हो गया है रेडी। अगर आप भी हमारे साथ चाय पीना चाहते हैं तो आ जाइए मेरे भाई मेरे बहनों, आ जाइए मेरे साथ चाय पीजिए। अब मैं चाय पीऊँगी आज अपने बाहर वाले बालकनी में, क्योंकि मुझे बहुत मन कर रहा है ठंडी ठंडी हवाओं के साथ चाय पीने में। तो मैं आ गई हूँ अपने बाहर वाली बालकनी में और मैं पी रही हूँ चाय।
और हस्बैंड भी उठ चुके हैं और बेबी मेरा अभी सो ही रहा है। फाइनल मेरा सारा काम हो चुका है। मैं सुबह ही नहा ली थी, मतलब सॉरी मतलब मैं नहाने के बाद एक्सरसाइज की थी, क्योंकि ना फिर मुझे ना आज एक्सरसाइज करने का बिल्कुल मन नहीं था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि चलो कर लेती हूँ, क्योंकि अगर मैं एक्सरसाइज नहीं करूँगी ना तो मेरा बॉडी अजीब सा मतलब एकदम एनर्जी ही नहीं रहेगी, मतलब कुछ काम ही मुझे करने को मन ही नहीं करता है। इसलिए मैंने थोड़ा सा एक्सरसाइज कर लिया, उसके बाद मुझे फुल एनर्जी आ गई। तो अगर आपको मेरी ये ब्लॉग्स अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक करना और ढेर सारा प्यार देना। आज के लिए बाय।